मांडूक्य उपनिषद, तीसरे से लेकर के सातवें मंत्र तक का पाठ, आत्मा के चार पदों की व्याख्या।
जागरित स्थानो बहिष्प्रज्ञः सप्तांग एकोनविंशति मुखः स्थूलभुग् वैश्वानरः प्रथमः पादः। जागृत स्थान में बाहर का ज्ञानी सात अंग उन्नीस मुख वाला स्थूल भोगने वाला वैश्वानर प्रथम पद है।
व्याख्या। यहाँ आत्मा के चार पदों में से प्रथम का वर्णन किया गया है। ये वैश्वानर है और ये हमारी जागृत अवस्था से संबंधित है। बताया गया है कि इसके सात अंग हैं और उन्नीस मुख। मांडूक्य उपनिषद में इन सात अंगों को और उन्नीस मुखों को समझाया नहीं गया है, तो इसे समझने के लिए हम छांदोग्य उपनिषद का संदर्भ ले सकते हैं। छांदोग्य उपनिषद में ये बताया गया है कि ये सात अंग वैश्वानर के लौकिक शरीर से संबंधित सात अंग हैं, जहां आकाश इसका सर है, सूर्य इसके नेत्र हैं, वायु इसकी श्वास है, अग्नि इसका हृदय है, जल इसका पेट है, पृथ्वी इसके पैर हैं और अंतरिक्ष इसकी देह है। यहां वर्णित उन्नीस मुख इस प्रकार से हैं। पांच ज्ञानेंद्रियां, आंख, कान, नाक, जीभ, त्वचा। पांच कर्मेंद्रियां, हाथ, पैर, मुंह, कुदा, उपस्थ। पांच प्राण, व्यान, समान, अपान, उदान और प्राण, तथा मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार। वैश्वानर यह भौतिक संसार है जिसे हम सभी जागृत अवस्था में अनुभव कर रहे हैं। अपितु अज्ञान में हम केवल अपने भौतिक शरीर को ही स्वयं मानते हैं, किंतु वास्तव में ऐसा है नहीं। जैसा कि हमने ऐतरेय उपनिषद के प्रथम अध्याय में जाना था कि हमारे शरीर को हम संपूर्ण सृष्टि पर प्रक्षेपित कर सकते हैं, जहां शरीर के ऊपरी भाग स्वर्ग है, मध्य भाग वायुमंडल, उसके नीचे मृत्यु का स्थान अपान है और उससे नीचे जननांग का जल वाला स्थान है। इस विचार को और गहराई से समझने के लिए कृपया ऐतरेय उपनिषद का संदर्भ लीजिए। यहाँ आपको जो समझना है वह ये है कि स्वयं को केवल अपना शरीर मानने की भूल मत कीजिए। वास्तव में ये संपूर्ण जगत आपका शरीर है। जो भी कुछ आप जागृत अवस्था में अनुभव करते हैं वह आपका वैश्वानर शरीर है और आपका भौतिक शरीर केवल उसका एक भाग है जो आपके सबसे निकट है।
स्वप्नस्थानो अंतः प्रज्ञः सप्तांग एकोनविंशति मुखः प्रविविक्त भुक् तेजसो द्वितीयः पादः। स्वप्न स्थान में भीतर का ज्ञानी सात अंग उन्नीस मुख वाला एकांत भोगने वाला तेजस दूसरा पद है।
व्याख्या। आत्मा का दूसरा पद तेजस है। माण्डूक्योपनिषद कहता है कि यह हमारी स्वप्न अवस्था है और इसके भी सात अंग तथा उन्नीस मुख हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब हम स्वप्न देख रहे होते हैं तो हमें ऐसा ही प्रतीत होता है कि हम अपनी जागृत अवस्था में हैं। यहाँ तेजस और वैश्वानर के बीच जो भेद है वह यह है कि वैश्वानर हमारे बाहर का अनुभव है और तेजस हमारे भीतर का। प्रायः लोग बाह्य जगत को वास्तविक मानते हैं और भीतरी जगत को कल्पना मानते हैं, किंतु वास्तव में ऐसा है नहीं।
ज्ञानी के लिए उसका भीतरी जगत भी उतना ही सत्य होता है जितना बाहरी जगत। हम पहले ही समझ चुके हैं कि जो भी संकल्प हम करते हैं वह ही बाहरी जगत में प्रकट हो जाता है और इस प्रकार से हमारा भीतरी जगत हमारे बाहरी जगत को नियंत्रित करता है। वैज्ञानिक रूप से बोला जाए तो हम जानते हैं कि हमारे सपनों में हम अपने अवचेतन मन से संपर्क में होते हैं। यह अवचेतन मन ईश्वर की ही शक्ति है जो ईश्वर के शब्द के रूप में हमारे लिए प्रकट हो रही होती है। हमारा अवचेतन मन हमारी सबसे गहरी इच्छाओं और संस्कारों से अवगत होता है, जिन्हें हम अपनी जागृत अवस्था में दबा देते हैं। हम ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हम उन्हें स्वीकार नहीं करना चाहते। हम ये नहीं मानना चाहते कि वह हमारे भीतर उपस्थित हैं। इस प्रकार का हमारा पाखंड ही हमें ईश्वर से एक नहीं होने देता। स्वप्न अवस्था में हमारा अवचेतन मन हमें हमारे इस ही पाखंड का बोध कराने का प्रयास कर रहा होता है, किंतु अधिकांश लोग इन स्वप्नों को केवल मन की निरर्थक बकबक मान लेते हैं। वास्तव में हमारा अवचेतन मन हमारे चेतन मन से अधिक ज्ञानी होता है, क्योंकि उसका ज्ञान सीधा ईश्वर से आ रहा होता है। जागृत अवस्था में भी वह ही है जो हमारे विचारों को नियंत्रित कर रहा होता है, किंतु हमें इसका भान नहीं होता। हम उस पर अपने अहंकार को प्रक्षेपित कर देते हैं और मानने लगते हैं कि हमारा मन ये सारे विचार उत्पन्न कर रहा है, जबकि वास्तव में मन तो केवल उन विचारों को प्रतिबिंबित कर रहा होता है। स्वप्न की अवस्था में हमारे अहंकार की शक्ति क्षीण हो जाती है और हमारा अवचेतन मन अधिक प्रबल हो जाता है। इस कारण से हमारा अवचेतन मन हमें सत्य को स्वप्न के रूप में परोक्ष रूप से दिखाने लगता है। सामान्य व्यक्ति स्वप्न के प्रतीकों को समझ नहीं पाते और स्वप्न को अनदेखा कर देते हैं, किंतु ज्ञानी अपने स्वप्नों को गंभीरता से समझने का प्रयास करते हैं। यदि हम उसके साथ सामंजस्य में हो जाएं जो हमारा अवचेतन मन हमें स्वप्न में बता रहा है, तो वह हमारे लिए एक बहुत कुशल मार्गदर्शक बन जाता है और हमारी जीवन रूपी नौका स्वयं ही उचित दिशा में प्रवाहित होने लगती है।
यत्र सुप्तो न कंचन कामं कामयते न कंचन स्वप्नं पश्यति तत्सुषुप्तम्। सुषुप्त स्थान एकीभूतः प्रज्ञानघन एव आनंदमयो ह्यानंदभुक् चेतो मुखः प्राज्ञस्तृतीयः पादः। जहां सोता है नहीं कोई कामना करता है, नहीं कोई स्वप्न देखता है, वह सुषुप्ति है। सुषुप्त स्थान में एक होकर निश्चित ही आनंदमय प्रज्ञान घन ही आनंद भोगने वाला चेतना का मुख प्रज्ञा तृतीय पद है।
व्याख्या। आत्मा का तीसरा पद प्रज्ञा है, जो सुषुप्ति का स्थान है। अर्थात जब हम स्वप्न रहित निद्रा में होते हैं तो हम प्रज्ञा में होते हैं। प्रायः जब हम सुषुप्ति में जाते हैं तो हमारा मन भी सो जाता है और इसलिए अधिकांश लोग प्रज्ञा की अवस्था को कभी प्रत्यक्ष अनुभव नहीं कर पाते।
जैसे ही हम सुषुप्ति से बाहर आते हैं तो हम सीधे वैश्वानर में प्रवेश कर लेते हैं और अल्पज्ञ के अल्पज्ञ ही रहते हैं। क्योंकि हम प्रज्ञा को कभी प्रत्यक्ष अनुभव नहीं कर पाते, इसलिए इसकी शक्ति से भी हम अवगत नहीं होते। यदि आप प्रातः काल में निद्रा से जागते समय सचेत रहने का प्रयास करें तो कुछ क्षणों के लिए आप इसे अनुभव कर सकते हैं। बहुत से वैज्ञानिकों ने इसी अवस्था में गहरी वैज्ञानिक खोजों को किया है। आपने अनुभव किया होगा कि बहुत से लोग निद्रा से बाहर आते समय ऊँघते रहते हैं और निद्रा से बाहर नहीं आना चाहते। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उस समय वे प्रज्ञा के आनंद को अनुभव कर रहे होते हैं और उस आनंद से वह बाहर नहीं आना चाहते। आप इस आनंद की अवधि को बढ़ा सकते हैं, किंतु वह करने के लिए आपको वैश्वानर की गति को धीमा करना होगा। जागृत अवस्था में हम अपने लिए कितने सारे उत्तेजक अनुभवों की खोज में लगे रहते हैं, जैसे मैं ये स्वादिष्ट भोजन भोग लूं, या वह सुंदर दृश्य देख लूं, उस मधुर संगीत को सुन लूं, इस मनोरंजक चलचित्र को देख लूं, मेरे मित्र कहाँ घूमने गए, पड़ोसी राष्ट्र में क्या हो रहा है, शेयर बाजार में क्या चल रहा है, फिल्मी अभिनेताओं की गपशप में क्या हो रहा है। तो इस प्रकार की बहुत सी व्यर्थ की बातों में हम अपनी जागृत अवस्था में लगे रहते हैं। इन सब में अपनी ऊर्जा का व्यय करके वैश्वानर से जब हम तेजस में प्रवेश करते हैं तो वहां ये सभी संस्कार हमारे अवचेतन मन में घर कर जाते हैं। तब प्रज्ञा की अवस्था में हमारा सारा समय उस ऊर्जा को पुनः प्राप्त करने में ही व्यर्थ हो जाता है और हमारी चेतना का ऊर्ध्वगमन नहीं हो पाता। यदि हम इन व्यर्थ के विषयों में अपनी ऊर्जा व्यय न करें तो धीरे-धीरे ये सभी संस्कार तेजस में नहीं बनेंगे और तब वह ऊर्जा प्रज्ञा की अवस्था में ऊर्ध्वगमन कर सकेगी। तब आपके प्राण ऊपर की ओर उठ सकेंगे और उच्च चक्रों का भेदन कर सकेंगे। तब ईश्वर से उच्च ज्ञान आप में प्रवेश करना आरंभ होगा और इस प्रकार से आपका जीवन जो है वह सार्थक दिशा की ओर चला जाएगा। मूढ़ व्यक्ति सोचता है कि जितना अधिक वह बाहरी संसार से अवगत है उतना ही अधिक उसे ज्ञान है, परंतु ज्ञानी जानता है कि वास्तविक ज्ञान उसके भीतर प्रज्ञा के रूप में पहले से ही विद्यमान है और जो बाहरी ज्ञान जिसे मूढ़ बहुत ज्ञान समझता है वह वास्तव में कूड़ा है जो इस प्रज्ञा को दूषित कर देता है। इस प्रकार ज्ञानी अधिकाधिक मौन रहने का प्रयास करता है और बाहरी उत्तेजनाओं से केवल उतनी ही परस्पर क्रिया करता है जितनी जीवन निर्वाह के लिए अनिवार्य है।
ऐष सर्वेश्वर ऐष सर्वज्ञ ऐषो अंतर्याम्येष योनिः सर्वस्य प्रभवाप्ययो हि भूतानाम्। यह सर्वेश्वर, यह सर्वज्ञ, यह अंतर्यामी, यह योनि सभी का जन्म मृत्यु है भूतों में। नान्तः प्रज्ञम न बहिष्प्रज्ञम नोभयतः प्रज्ञम न प्रज्ञान घनम न प्रज्ञम ना प्रज्ञम अदृष्टम अव्यवहार्यम अग्राह्यम अलक्षणम अचिंत्यम अव्यपदेश्यम एकात्म प्रत्यय सारम प्रपंच उपशम शांतम शिवम अद्वैतम चतुर्थम मन्यन्ते स आत्मा स विज्ञेयः।
न भीतर का ज्ञान, न बाहर का ज्ञान, न दोनों का ज्ञान, न प्रज्ञान घन, न ज्ञान, न अज्ञान, अदृष्ट, अव्यवहारिक, अग्राह्य, अलक्षण, अचिंत्य, अपरिभाष्य, स्वयं एक आस्था का सार, प्रपंच से नीचे स्थिर, शांत, शुभ, अद्वैत, चतुर्थ मानते हैं, वह आत्मा, वह ज्ञान के योग्य है।
व्याख्या। यहाँ आत्मा के चौथे पद की व्याख्या की गई है। वास्तव में यह चौथा पद चौथा है नहीं, अपितु उपरोक्त तीन पदों का आधार यह पद है। इसलिए सातवें मंत्र में उसे चतुर्थम मन्यन्ते कहा गया है, अर्थात जिसे चौथा केवल माना जाता है। छठे मंत्र में कहा गया है कि यह सर्वेश्वर है, सर्वज्ञ है, अंतर्यामी है और वह योनि है जो सभी भूतों का जन्म और मृत्यु है। सर्वेश्वर से यह आशा है वह जो सभी का ईश्वर है, अर्थात ऐसा नहीं है कि वह किसी राष्ट्र या पंथ या जनजाति के लोगों को अन्य के ऊपर प्राथमिकता देता है। वह सभी भूतों के हृदय में बैठा अंतर्यामी है तथा उनको योनि प्रदान कर उन्हें चलायमान करता है। योनि में भूत जन्म मृत्यु को प्राप्त करते हैं, किंतु वह कभी नहीं मरता। सभी के कर्मों का आकलन कर वह भूतों को नवीन योनियों में भेजता है और उनके साथ स्वयं भी प्रवेश करता है, क्योंकि वह इस संसार में तीन कालों में हुई सभी घटनाओं से अवगत है, इसलिए वह सर्वज्ञ है। सातवें मंत्र में परस्पर विरोधी वचनों के द्वारा उसका वर्णन किया गया है। वह कहा गया है कि वह ना तो भीतर का ज्ञान है और ना ही बाहर का ज्ञान है, और ना ही वह भीतर और बाहर दोनों का ज्ञान है, तथा वह सुषुप्ति में अनुभव किया जा रहा प्रज्ञान घन भी नहीं है। वह न ज्ञान है और वह अज्ञान भी नहीं है। आगे ये मंत्र कहता है कि वह अदृष्ट है, अव्यवहारिक है, अग्राह्य है, अलक्षण है, अचिंत्य है, अपरिभाष्य है, स्वयं एक अकेला अद्वैत है। वह प्रपंच से नीचे स्थिर है, शांत और शुभ है, और वह ही आस्था का सार है जो विज्ञान, जिससे यहाँ अर्थ होता है विमर्श, करने योग्य है। इस सातवें मंत्र में बहुत ही गुह्य वचन बोले गए हैं, तो आइए उन्हें ठीक से समझते हैं। मनुष्य का सर्वोच्च स्तर उसका विवेक है और यह विवेक व्यक्ति की बुद्धि में उत्पन्न होता है। इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि व्यक्ति का सर्वोच्च उसकी बुद्धि निर्धारित करती है। अब समस्या यह है कि सामान्य व्यक्ति की बुद्धि संसार में संगति की खोज करती है ताकि वह संसार में अपना जीवन ठीक से निर्वाह कर सके। जब व्यक्ति को ऐसा लगता है कि वह संसार में हो रही घटनाओं के कारणों से अवगत है तो वह संतोष में रहता है।
क्योंकि तब उसे ये लगता है कि वह सबसे परिचित है और क्योंकि वह सबसे परिचित है इसलिए उसे भय करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। किंतु यदि उसे किसी घटना का कारण समझ न आए तो व्यक्ति विचलित हो जाता है, क्योंकि तब वह घटना उसके लिए अज्ञात हो जाती है और अज्ञात से सभी व्यक्ति भय करते हैं। इसलिए सामान्य व्यक्ति की बुद्धि सदा कारण और प्रभाव के सीमित क्षेत्र में ही फंसी रहती है। अर्थात व्यक्ति जब भी कुछ होते हुए देखता है तो उसके पीछे के कारण को ढूंढता रहता है। यदि बुद्धि को घटना का कोई कारण समझ न आए तो बुद्धि स्वतः उस पर कुछ न कुछ कारण थोप देती है ताकि व्यक्ति विचलित न हो। किंतु यदि आप इस संसार में घट रही सभी घटनाओं के कारण को ढूंढते हैं तो अंततः आप पाएंगे कि उसके मूल में कोई भी कारण नहीं है। उदाहरण के लिए आप गेंद को ऊपर फेंकते हैं और वह नीचे आ जाती है। अब मैं आपसे पूछूं कि गेंद नीचे क्यों आई तो आप कहेंगे गुरुत्वाकर्षण से। परंतु यदि मैं कहूं कि गुरुत्वाकर्षण क्यों है तो आप कहेंगे कि उसके होने के पीछे कोई कारण नहीं है, वह बस है। कोई यदि अधिक ज्ञानी होगा तो अधिकाधिक इतना कह देगा कि जी वो ग्रेविटॉन के कारण होता है या वो स्पेस टाइम फैब्रिक में कुछ बेंडिंग हो जाती है इस कारण से होता है, परंतु उसके आगे वह भी और कुछ नहीं कह सकेगा। संसार में घट रही सभी घटनाओं के साथ अंततः ऐसा ही होगा। अर्थात कोई भी घटना क्यों घट रही है उसके मूल में कोई कारण नहीं है, वह घट रही है क्योंकि उसे घटना है। ले देकर बात यह है कि कारण और प्रभाव की सीमा में बद्ध बुद्धि अपने विवेक में सीमित है। उसका ज्ञान केवल वहां तक जाता है जहां तक कारण और प्रभाव का सिद्धांत जाता है। उसके आगे का क्षेत्र ऐसी बुद्धि के लिए वर्जित है। अब क्योंकि सत्य असीम है इसलिए सत्य की खोज में व्यक्ति को कारण और प्रभाव की सीमा को पार करना होता है। कारण और प्रभाव की सीमा को पार करते ही सभी संगतियां नष्ट हो जाती हैं और विरोधाभास प्रकट होने लगते हैं, और इन विरोधाभासों में ही वास्तव में ईश्वर का अस्तित्व है। संगति का अर्थ है निश्चितता, और निश्चितता में सीमा है, परंतु जो असीम है वह सीमाबद्ध कभी नहीं हो सकता। इसलिए ईश्वर से जुड़े विचार सदा असंगत ही होंगे। तो इस प्रकार से यहाँ जो सातवें मंत्र में कहे गए असंगत विवरण हैं उनको हम समझ सकते हैं कि वह न ज्ञान है और न अज्ञान है। इसी प्रकार हम समझ सकते हैं कि वह अदृष्ट है, अव्यवहारिक है, अग्राह्य है, अलक्षण है, अचिंत्य है तथा अपरिभाष्य है, क्योंकि इन सभी गुणों में सीमा है जबकि ईश्वर असीम है। तो अब प्रश्न यह उठता है कि यदि ईश्वर ऐसा है तो उसे जाना कैसे जाए? उसके लिए यहाँ उत्तर है कि उसे केवल विज्ञान द्वारा ही जाना जा सकता है। विज्ञान से यहाँ अर्थ साइंस नहीं है जैसे कि आजकल हम कह देते हैं। विज्ञान से यहाँ अर्थ है अंतर्दृष्टि, अर्थात स्वयं के अन्वेषण द्वारा हम उसे समझ सकते हैं। कोई बाहर वाला हमें उसे समझा नहीं सकता, उसे हम केवल स्वयं ही समझ सकते हैं। जब हम इस जगत में दिख रहे प्रपंच के पीछे जो अपरिवर्तनशील है उसे देख पाते हैं तो हमें उसका ज्ञान होता है।
वैश्वानर, तेजस और प्रज्ञा की हमारी तीन अवस्थाओं में कौन है जो सदा उपस्थित है? वह ही इन तीनों अवस्थाओं का आधार है और वह ही यह चतुर्थ है। आभूषणों में जैसे स्वर्ण सन्निहित है, घटों में जैसे मिट्टी सन्निहित है, चलचित्र में जैसे पटल सन्निहित है, वैसे ही यह चौथा संसार के सभी प्रभावों में सन्निहित है। यह वह आधार है जिस पर ज्ञान तथा अज्ञान दोनों प्रक्षेपित होते हैं। बाह्य जगत, भीतरी जगत तथा सुषुप्ति में अनुभव किया जा रहा जो प्रज्ञान घन है, ये तीनों ही इसमें से उदय होते हैं और फिर इसी में विलय हो जाते हैं। वह वो है जो इन तीनों अवस्थाओं को अनुभव कर रहा है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि जो देखने वाला है वह स्वयं अदृष्ट होगा, जो व्यवहार कर रहा है वह स्वयं अव्यवहारिक होगा, जो ग्रहण कर रहा है वह स्वयं अग्राह्य ही होगा, जो लक्षणों को देखता है वह स्वयं अलक्षण ही होगा, जो चिंतन करता है वह स्वयं अचिंत्य ही होगा तथा जो सबको परिभाषित करता है वह स्वयं अपरिभाष्य ही होगा। अतः जो स्वयं को किसी भी वस्तु या विचार से न जोड़े वह किसी से न जुड़ने से सब कुछ से जुड़ जाता है और सब कुछ हो जाता है। जो न हिंदू है, न मुसलमान है, न ईसाई है, न सिख है, न बौद्ध है और न यहूदी है, वास्तव में वह न तो आस्तिक है और न ही वह नास्तिक है, अपितु वह आस्था करने वाला है। तो इस प्रकार से वह दोनों ही नहीं है, वह वास्तव में कुछ न होकर के सब कुछ है। जो ऐसी अपरिभाषित अवस्था में रहने से संतुष्ट हो जाए वह ही उसे पा सकता है। अब ये कहना बहुत सरल है कि मैं कुछ नहीं से संतुष्ट हूं, किंतु व्यवहार में इसे करना अत्यंत कठिन है। यहीं पर शरणागति का विचार आता है कि साधक अपनी बुद्धि का उपयोग करना त्याग दे और अपने भीतर उपस्थित ईश्वर के आगे आत्मसमर्पण कर दे। इसी को भक्ति कहा जाता है। आप भक्ति अपने इष्ट की कर सकते हैं, आप उसे शिव कह सकते हैं, कृष्ण कह सकते हैं, बुद्ध कह सकते हैं, ओंकार कह सकते हैं, अल्लाह कह सकते हैं या जीसस कह सकते हैं। बात सबकी एक ही है, सब उसी सर्वेश्वर के नाम है और जब आप उसके किसी भी नाम का अपमान करते हैं तो आप उसी का अपमान कर रहे होते हैं। तो आप अपने इष्ट से अवश्य प्रेम कीजिए, किंतु दूसरों के इष्ट का अपमान मत कीजिए। एक नाम का सम्मान करना तथा दूसरे नाम का अपमान करने का अर्थ ये हुआ कि आप अभी स्वयं को ईश्वर के केवल एक रूप से जोड़ रहे हैं और उसके संपूर्ण रूप से नहीं जोड़ रहे। वैसे तो प्रत्येक जीव ईश्वर का ही रूप है, तो इस प्रकार अपने अहंकार से प्रेम करने वाला व्यक्ति भी वास्तव में ईश्वर के एक रूप से स्वयं को जोड़ रहा होता है। तो जब आप केवल एक संप्रदाय के इष्ट देव से प्रेम करते हैं और अन्य संप्रदाय के इष्ट देव की आप अवहेलना करते हैं, तो वह करना बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आप अपने अहंकार से प्रेम कर रहे हैं। अहंकार से प्रेम करना और केवल अपने इष्ट से प्रेम करना और दूसरे के इष्ट की अवहेलना करना दोनों वास्तव में ईश्वर के प्रति अनन्य भक्ति नहीं है और इस प्रकार से वह ईश्वर को प्राप्त करने में अभी सक्षम नहीं है। इसलिए सभी देवी देवताओं का सम्मान कीजिए, सभी के इष्टों का सम्मान कीजिए और अपने इष्ट से अधिक प्रेम कीजिए, किंतु दूसरों के इष्टों का भी अपमान मत कीजिए, उनके प्रति भी एक सम्मान का भाव आप सदा रखिए।